नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि जब भी हम किचन में कोई कुकिंग कर रहे होते हैं, किसी डिश को बना रहे होते हैं, तो अक्सर जो फ्राइड डिशेज होती है, यानी कि जिनको बनाने के लिए तेल का इस्तेमाल करना पड़ता है, तो दोस्तों कई बार बहुत सारे लोग एक गलती कर देते हैं। वो जो कढ़ाई में बचा हुआ तेल होता है जिसका आपने उस डिश को बनाने का यूज़ किया है, तो दोस्तों उसी तेल को अगर बार-बार आप यूज़ करते हैं तो वो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, उसी तेल को बार-बार यूज़ करना आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है और वो किस-किस तरीके से नुकसान पहुंचा सकता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, पहले यूज़ किए हुए तेल को बार-बार इस्तेमाल करना कैंसर का खतरा बढ़ाता है। जी हाँ, तेल को बार-बार गर्म करने से उसमें धीरे-धीरे फ्री रेडिकल्स का निर्माण हो जाता है। इससे तेल में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा खत्म होने लगती है, जो कि स्किन संबंधित प्रॉब्लम का कारण बन सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो इसलिए बार-बार तेल का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, एक बार यूज़ हुए तेल को दोबारा इस्तेमाल करने पर उसमें मिनरल्स जो होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। इस तेल को खाने से कैंसर के कीटाणुओं की बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। दोस्तों, यूज़ किया गया तेल अगर काला पड़ जाता है तो ये तेल शरीर में लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल को इंक्रीज करता है। और दोस्तों, बैड कोलेस्ट्रॉल किसी भी सूरत में सेहत के लिए अच्छा नहीं माना जाता। इसके अलावा दोस्तों, तेल को बार-बार रीयूज़ करने से बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियां आपको हो सकती है, जैसे कि इससे कोई हार्ट का रोग आपको हो सकता है, हार्ट स्ट्रोक हो सकता है, आपकी छाती में दर्द हो सकता है, छाती में जलन हो सकती है, सीने में जलन हो सकती है। इस प्रकार की तमाम छोटी बड़ी बीमारियां आपको हो सकती है। दोस्तों, जला हुआ जो तेल होता है अगर उसको खा लिया जाए तो इससे खास करके गले में जलन और एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। दोस्तों, यूज्ड किया गया तेल बार-बार इस्तेमाल करने से आपको फैट का भी खतरा हो सकता है, यानी कि आप मोटापे के शिकार हो सकते हैं, क्योंकि ये शरीर में चर्बी को जमा देता है, जिससे व्यक्ति दिन ब दिन मोटा होता चला जाता है। इसके अलावा जले हुए तेल को खाने से डायबिटीज़ का खतरा भी बढ़ जाता है, साथ ही ये ब्लड को गाढ़ा बना देता है, जो कि ब्लड के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। दोस्तों, बचे हुए तेल में बना खाना खाने से सांस लेने में भी तकलीफ हो सकती है, क्योंकि ये नलियों को चोक कर देता है, इसलिए इसको खाने से बचें। दोस्तों, बचा हुआ तेल इस्तेमाल करने से आपका खून भी दूषित होने लगता है, गंदा होने लगता है। इससे ब्लड में एंटीऑक्सीडेंट की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, जो कि ब्लड की शुद्धि के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा माना जाता है। दोस्तों, पहले से इस्तेमाल किया गया तेल खाने से आपके बालों के झड़ना, दाग धब्बे जैसी प्रॉब्लम्स होना, कील मुहासे जैसी प्रॉब्लम्स होना, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा डिसएडवांटेज होते हैं एक ही तेल को बार बार रीयूज़ करने के। इसलिए किसी भी तेल को या फिर आप कोई भी डिश बनाने जाएं तो उतना ही तेल प्रयोग करें कि बस वो एक ही बार में यूज़ हो जाए, ज़्यादा एक्स्ट्रा तेल ना करें। और अगर आप उसे यूज़ करना भी चाहते हैं तो केवल एक से ज़्यादा बार ना करें, नहीं तो वो शरीर के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। तो दोस्तों यही थी मेरी आज की एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप सभी लोगों के लिए, जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंच पाए।